तो दोस्तों, आप लोग थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि हम किसकी खबर आपको सुनाने जा रहे हैं। दरअसल हम आपको सुना दें कि डेढ़ लाख कैश, 25 ATM, 2 करोड़ के हिसाब की पर्चियां, अलवर पुलिस ने दबोचा शातिर ठग। दरअसल राजस्थान के अलवर जिले में एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां पुलिस ने सोमवार को एक ऐसे ठग को दबोचा है जिसने बीते एक महीने में एटीएम मशीन से 2 करोड़ रुपए निकाले हैं। वहीं पुलिस को ठग के पास पुलिस को दो बैंकों के 25 एटीएम कार्ड मिले हैं। ठग की गिरफ्तारी के बाद पुलिस का कहना है कि आरोपी किसी बड़े ब्लैकमेलिंग और ठगी गिरोह से जुड़ा हुआ है। कार्रवाई की जानकारी देते हुए अलवर करणी विहार थाने के एसएचओ जहीर अब्बास ने बताया कि गिरफ्तार 22 वर्षीय आरोपी फारुख अहमद भरतपुर के लाड़मका गोपालगढ़ का रहने वाला है, जिसको लेकर इनपुट मिला था कि वह पिछले चार दिन से शहर के अलग-अलग एटीएम बूथ में जाकर पैसे निकाल रहा है। इसके बाद आरोपी की कांस्टेबल दीन मोहम्मद और मूलचंद ने रेकिंग की। वहीं बीते रविवार रात आठ बजे पुलिस को जानकारी मिली कि आरोपी युवक मूंगस्का इलाके में एक बैंक के एटीएम बूथ से पैसे निकाल रहा है। इसी दौरान पुलिस ने वहां पहुंचकर जांच की तो उसके पास से एक लाख पैंतालीस हजार रुपये पाए गए। आरोपी के पास मिला 2 करोड़ का हिसाब। वहीं एसएचओ ने जानकारी दी कि फारूक किसी ठग करने वाली गैंग से जुड़ा हुआ है, जहां वह ठगी से अकाउंट में पैसे गिरोह तक पहुंचाने का काम करता है और इसी एवज में वह कमीशन लेता है। पुलिस को आरोपी की तलाशी लेने पर उसके पास अलग-अलग बैंक के 25 एटीएम कार्ड मिले और पूछताछ के बाद उसने बताया कि वह इन एटीएम से आज 3 से 4 लाख रुपए निकालने के लिए आया था। वहीं पूछताछ में आरोपी ने मोबाइल में पुलिस को 2 करोड़ रुपए का हिसाब भी मिला, जहां हिसाब की पर्चियों 7 दिसंबर से लेकर 7 जनवरी तक की बनाई हुई थी। पुलिस को पता चला कि आरोपी 2% कमीशन लेकर किसी ठगी गैंग के लिए काम करता था। सेक्स टार्जन गैंग से जुड़े हैं आरोपी के तार। वहीं आरोपी ने बताया कि उसने पिछले 15 दिन में एटीएम से करीब 25 लाख रुपए निकाले हैं और यह पैसे निकालकर उसको भरतपुर के अलग-अलग गांवों में रहने वाले इरफान, इस्माइल और भोला सहित करीब 8 लोगों को देने थे। अब पुलिस ने इन लोगों की तलाश भी शुरू कर दी है। इसके अलावा एसएचओ ने जानकारी दी कि शुरुआती जांच में पता चला कि सभी अकाउंट फर्जी हैं और पैसे सेक्सटार्जन या ठगी करके इकट्ठे किए गए हैं। अलवर में फैला साइबर ठगों का जाल। अलवर के साथी ठगों ने साइबर ठगी का जाल आसपास ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में फैला दिया है, जहां गांव ढानियों में बैठे लोग देश भर के लोगों से साइबर ठगी को अंजाम दे रहे हैं। वहीं आजकल लोगों को ठगने के लिए सेक्सटार्जन के अलावा कई तरीके अपनाए जा रहे हैं। इधर पुलिस भी साइबर ठगों के नेटवर्क का ध्वस्त करने में नाकाम साबित होती दिखाई दे पड़ती है।
राजस्थान के अलावा और भरतपुर तथा हरियाणा के नूंह जिला मेवात क्षेत्र में शामिल है, जहां साइबर फ्रॉड के मामले में मेवात क्षेत्र झारखंड के जामताड़ा को भी पीछे छोड़ चुका है। जानकारी के मुताबिक यहां गांव-गांव और ढानी-ढानी में साइबर ठग बैठे हैं, जो मोबाइल और लैपटॉप के माध्यम से राजस्थान और हरियाणा के अलावा दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, बिहार, महाराष्ट्र, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और चेन्नई सहित देश भर के लोगों को ठगी का शिकार बना रहे हैं। दोस्तों, ये पूरी मेवात ऐसी नहीं है, पूरा राजस्थान ऐसा नहीं है और पूरा हरियाणा ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ लोगों ने इन इलाकों को बदनाम कर रखा है। जो साइबर ठग हैं, साइबर ठगों की वजह से हमारे इलाका बदनाम हो रहा है। अगर आप लोग ऐसे लोगों से ताल्लुकात रखते हैं तो बिल्कुल भी छोड़ दीजिए ताल्लुकात, नहीं अदरवाइज आप भी गिरफ्त में आ सकते हैं किसी दिन उनके जाल में। तो दोस्तों, इस खबर के बारे में आपकी क्या राय, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक DTV News चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। खुदा हाफिज़।